loksabha अध्यक्ष ओम बिरला ने बुधवार को स्वच्छता अभियान के तहत राजस्थान के कोटा क्षेत्र में गणेश मंदिर के परिसर की सफाई की और लोगों को इसमें भाग लेने की अपील की। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले विभिन्न मंदिरों में स्वच्छता अभियान चलाया गया। बिरला ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने शुरू से ही स्वच्छता को अपने जीवन का हिस्सा बनाया है और उन्होंने हमेशा देशवासियों से अपील की है कि वे स्वच्छता को अपने दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। मेरा भक्तों से भी अनुरोध है कि वे स्वच्छता का ध्यान रखें। स्वच्छता जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छता अभियान के तहत महाराष्ट्र के नासिक में कालाराम मंदिर परिसर की सफाई की। दृश्य में प्रधानमंत्री को पोंछे और बाल्टी से मंदिर के फर्श को पोंछते हुए दिखाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अभियान के तहत धार्मिक स्थलों पर स्वच्छता अभियान चलाने के लिए लोगों को प्रेरित करने के बाद स्वच्छता अभियान को नई गति मिली है। उनकी अपील 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले आई। यह अभियान जो मंदिर समारोह तक जारी रहेगा, कई राज्यों में मंत्रियों द्वारा आगे बढ़ाया जाएगा। नासिक में 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव में अपना उद्घाटन भाषण देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छता अभियान के अपने आह्वान को दोहराया। नागरिकों से अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा दिवस पर देश भर में तीर्थ स्थानों और मंदिरों को साफ करने का आग्रह किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जनवरी को भव्य मंदिर में रामलला की मूर्ति की स्थापना में शामिल होने के लिए तैयार है।